Hello everyone, this is Payal Tiwari. Welcome to our channel Aadharshila Classes. आज इस वीडियो में हम हमारा एट्थ पोएम पढ़ने वाले हैं जो कि है Fire-Hymn, जिसके पोएट हैं keki N Daruwalla. तो चलिए पहले पोएट का इंट्रोडक्शन पढ़ते हैं, देन हम लोग पोएम स्टार्ट करेंगे। keki N Daruwalla बर्थ दिया हुआ है 1937, यानी इनका जन्म 1937 में हुआ था। डेथ डेट नहीं दिया हुआ है, हो सकता है कि जिस टाइम ये पब्लिश हुई पोएम उस टाइम वो ज़िंदा हो। The recipient of Sahitya Akademi award 1984, यानी 1984 में इनको साहित्य अकेडमी अवार्ड मिला। इस चीज़ को आपको याद रखना है, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में पूछा जाता है। एंड कॉमनवेल्थ पोएट्री अवार्ड, यानी उनको कॉमनवेल्थ पोएट्री अवार्ड भी मिला। Is a landscape poet of eminence and a well known writer of short stories, यानी वो एक लैंडस्केप पोएट हैं। लैंडस्केप पोएट का मतलब समझिए, यानी वो पोएट जो कि लैंडस्केप मतलब नेचुरल चीज़ों पे लिखता हो, जैसे कि पानी, पर्वत, आकाश, इन सब चीज़ों पे। और लघु कथाकार भी हैं ये, यानी शॉर्ट स्टोरीज़ के राइटर भी हैं। His poetry is in his own words, यानी वो अपने पोएट्री के बारे में अपने शब्दों में क्या कहते हैं, a totally impressionistic recording of subjective responses, यानी इनकी जो भी रचनाएं हैं वो सब्जेक्टिव रेस्पॉन्सेज, यानी उन्होंने पर्सनली जो जिन चीज़ों को फील किया है, एक्सपीरियंस किया है, उन्हीं चीज़ों पे इनकी सारी रचनाएं होती हैं, ठीक है। He claims his poems to be rooted in the rural landscape and hence earthy, यानी वो दावा करते हैं कि उनकी जितनी भी कविताएं हैं वो क्या हैं, ग्रामीण, अ, क्षेत्र से बिलोंग करती हैं। कहने का मतलब है कि जितनी भी नेचुरल चीज़ें हैं उन्हीं के बारे में इनकी सारी रचनाएं हैं, और क्या है, अर्दी हैं, यानी ज़मीनी, ज़मीन से जुड़ी हुई हैं इनकी जो भी रचनाएं हैं, उनमें कुछ बनावटीपन नहीं है। ही शंस सोफिस्टिकेशन, शंस मतलब होता है दूर रहना, ठीक है। तो वो किस चीज़ से दूर रहते हैं, सोफिस्टिकेशन मतलब होता है मिलावट या बनावट भी कह सकते हैं हम, एक जो बनावटीपन होता है वो, यानी रियलिस्टिक नहीं, तो वो सोफिस्टिकेशन से दूर रहते हैं, ठीक है। As he thinks that it, और वो क्या सोचते हैं, while adding gloss takes away the power of verse, कि चमक धमक ऐड करने के चक्कर में क्या होता है कि वर्स यानी पोएम की जो ताकत होती है वो कहीं गायब हो जाती है, ख़त्म हो जाती है, ठीक है। यानी पोएम अगर रियलिस्टिक हो तभी उसका महत्व है, ठीक है। ज़्यादा मतलब बनावटीपन नहीं करना चाहिए, उसमें ज़्यादा बनावट मिलावट नहीं करना चाहिए।
The themes of his poetry are love, death, domination, cynicism, plight of human society and violence. यानी उनकी जो भी कविताएं हैं उसका जो थीम है, उसका जो सब्जेक्ट मैटर है वो क्या होता है? लव, प्यार, डेथ, मौत के बारे में लिखते हैं। डोमिनेशन मतलब हम निर्दयता कह सकते हैं या स्वामित्व कह सकते हैं, तो इन चीज़ों के बारे में। सिनिसिज्म यानी भ्रष्टता के बारे में। प्लाइट ऑफ ह्यूमन सोसाइटी, मानव समाज का जो निर्दयतापन है उसके बारे में, एंड वायलेंस, हिंसा के बारे में। यानी ये सारे उनके थीम्स हैं उनकी पोएट्री के। He writes with intensity and vigour involved in poetic creation, यानी वो तीव्रता और ताकत के साथ लिखते हैं जैसा कि पोएटिक क्रिएशन में होना चाहिए, ठीक है। Since he had been in police service, जैसा कि वो पुलिस सर्विस में थे, violence is unavoidable in his poetry. तो उसकी वजह से, जैसे पुलिस सर्विस में वो थे तो हिंसा तो बराबर देखते ही थे, तो इसलिए उनकी उन जो कविताएं हैं उनमें वायलेंस आपको मिलेगा, ठीक है। वायलेंस को वो अवॉइड नहीं कर पाते हैं उसमें। His important volumes of verse include Under Orion, यानी उनकी जो भी महत्वपूर्ण कविताएं हैं उनमें शामिल हैं अंडर ओरियन जो कि 1970 में पब्लिश हुई थी, अपेरिशन इन अप्रैल जो 1971 में पब्लिश हुई थी, एंड क्रॉसिंग ऑफ रिवर्स जो कि 1976 में पब्लिश हुई थी। ठीक है, इंट्रोडक्शन कंप्लीट हुआ। अब चलिए हम पोएम को स्टार्ट करते हैं। The burning ghat erupted phosphor phosphorescence, ठीक है। The burning ghat erupted phosphorescence. अब बर्निंग घाट का मतलब, पहले घाट का मतलब आप समझिए। घाट का मतलब वो होता है कि जैसे किसी नदी का जो किनारा होता है, जो तट होता है, वहाँ पे आप देखेंगे कि घाट बनाया होता है। कहने का मतलब है कि उस जगह को लाश जलाने के लिए छोड़ा होता है, ठीक है। वहाँ पे मृतक के शरीर को जलाया जाता है तो उसे घाट कहते हैं, ठीक है। तो देखिए पोएट क्या कहते हैं कि वो जो बर्निंग घाट था वो इरप्टेड, इरप्टेड मतलब होता है दहक रहा था, और फॉस्फोरसेंस का मतलब है कि ऐसी आग जिसमें आपको लौ नहीं दिखती है, ठीक है। यानी एक हम कहते हैं ना कि बिल्कुल धधक के जल रहा हो आग, तो आपको उसमें फ्लेम नहीं दिखेगा, लेकिन जो आग बिना दहक के जलती है, जैसे आप देखेंगे बिल्कुल रेड रेड दिखेगा आपको, उसमें आपको फ्लेम नहीं दिखेगा, लेकिन बिल्कुल रेड रेड दिखेगा, तो उसे कहते हैं फॉस्फोरसेंस, ठीक है। तो घाट जो है वो दहक रही है, बिना लौ के जल रही है। And wandering ghost lights frightened passers by, और उससे जो आ, क्या कहेंगे, उससे जो रोशनी उत्पन्न हो रही है, जो उससे लाइट निकल रहा है, वो वहाँ के गुजरने वाले जो मुसाफिर हैं उनको कैसा दिख रहा है, घोस्ट की तरह, यानी उनको भूत की तरह दिखाई दे रहा है, ठीक है, और उन्हें डरा रहा है। As moonlight scuttled among the bones, यानी जो हड्डियाँ हैं, जो चाँद है, तो चाँद की रोशनी, स्कटल मतलब होता है भेद कर निकलना, यानी पास करना, ठीक है। जो चाँद की रोशनी है, जब उन शवों, जो शव उसमें जल रहे हैं, उनकी हड्डियों से पास करती है, गुजरती है, तो वहाँ के मुसाफिरों को कैसी दिखती है, घोस्ट जैसे दिखती है, भूत जैसी दिखती है, और उन्हें डरा देती है, यानी उन्हें डर लग जाता है उस सीन को देख के। Once strolling at dawn past river bank and ghat, we saw embers losing their cruel redness to the grey ash that swallows all half cooked limbs. देखिए, वंस स्ट्रॉलिंग एट डाउन, यानी एक बार शाम के समय टहलते हुए, स्ट्रॉलिंग मतलब होता है घूमना फिरना भटकना, यानी एक बार शाम के टाइम जो पोएट है वो कहीं, वो शाम के टाइम में कहाँ टहल रहा है, past river bank and ghat, यानी नदी के किनारे जो घाट है उसी के आसपास टहल रहे थे। वी सॉ एम्बर्स, यानी वी सॉ मतलब यानी वी तो प्लूरल है, तो यानी पोएट के साथ कोई और भी था, आगे पता चलेगा कौन था। तो पोएट के साथ जो भी थे उन्हें क्या दिखा, एम्बर्स। एम्बर्स मतलब समझिए, जैसे आप देखिएगा कि कोयला जब जलता है तो बिल्कुल रेड हो जाता है, ठीक है, लव बन जाता है, तो उसे एम्बर्स कहते हैं। तो embers losing their cruel redness, और आप देखिएगा कि जब वो जो है कोयला जब जलता है तो वो जो बहुत रेड वाला जो उसका पार्ट होता है, जो जो जलते जलते किस चीज़ में बदलता है, ग्रे कलर के ऐश यानी राख के रूप में बदलता जाता है। तो उसी को पोएट बोल रहे हैं कि we saw embers losing their cruel redness, यानी अपनी जो निर्दयता रूपी जो मतलब उसकी जो लालिमा थी उसे ग्रे ऐश के रूप में वो क्या कर रहा था, बदल रहा था, खो रहा था, ठीक है। यानी उसकी जो रेडनेस थी उस एम्बर्स यानी उस कोयले की, उस लौ की, वो राख के रूप में बदल रही थी। डेट स्वेलोज ऑल, वो राख जिसने सब कुछ निगल लिया है, ठीक है। यानी सब कुछ मतलब क्या, मतलब इंसान को निगल लिया है।
अब देखिए, half cooked limbs bore witness to the fire's debauchery. Half cooked मतलब आधी पकी हुई, तो यहाँ पकी हुई नहीं, यहाँ होगा आधी जली हुई, ठीक है। तो आधी जली हुई जो बॉडी का हिस्सा है, जो शरीर का जो अंग है, वो किस चीज़ की गवाही बना हुआ है? फायर के निर्दयता का, ठीक है। यानी आग जो है वो डिबॉचरी, डिबॉचरी मतलब हम कहेंगे ऐशबाजी, ठीक है, या मनमर्जी। जैसे आप देखिएगा कि कोई बहुत ज़्यादा खाना ले लिए जाके होटल में और उसके बाद आधा खाया आधा छोड़ दिया, तो वैसे ही फायर जो है वो क्या किया, जैसे मतलब ऐसा दिख रहा है जैसे उसका मन था तो उसने आधे शरीर को जला दिया है और आधे को वैसे ही छोड़ दिया है। तो फायर की निर्दयता का और उसके मनमर्जी का, उसके ऐशबाजी का गवाह बनी हुई है आधी जली हुई बॉडी पार्ट्स, ठीक है, शरीर का हिस्सा, ठीक है। माय फादर सेड, इनके पिता ने कहा। देखिए अब पता चल रहा है कि जो पोएट थे वो अपने पिता के साथ वहाँ टहल रहे थे, ठीक है। तो इनके पिता ने कहा, पोएट के पिता ने कहा, you see those half burnt fingers, तुम देख रहे हो उन आधी जली हुई उंगलियों को, एंड बोन स्टब्स, और आधे जले हुए हड्डियों को। The fire at times forgets its dead. अब देखिए पोएट अपने मन में सोच रहे हैं कि जो आग है वो कैसे, मतलब यहाँ देखिए एक्सक्लेमेशन मार्क है, यानी ये क्या, ये आश्चर्य में सोच रहे हैं कि जो the fire at times forgets its dead, यानी फायर अपने मतलब मृत शरीरों को कैसे भूल सकता है, यानी कैसे वो आधा जला के आधा छोड़ दिया है, ठीक है, यानी उसका काम है पूरा जलाना, तो वो कैसे आधा जला के आधा छोड़ दिया है, ठीक है, फायर ऐसा कैसे कर सकता है। और जोरास्ट्रियन आई, अब देखिए पोएट बता रहे हैं कि पोएट क्या है, जोरास्ट्रियन है रिलीजन से, उनका धर्म जो है वो जोरास्ट्रियन है। My child fingers clenched, clenched मतलब होता है मुट्ठी भींचना। अच्छा भींचना मतलब क्या होता है, जैसे गुस्से में, स्ट्रॉन्ग फीलिंग में हम लोग क्या करते हैं, अपने मुट्ठी को ज़ोर से दबाते हैं, अपनी उंगलियों को ज़ोर से मतलब दबाते हैं मुट्ठी बांध के, तो उसे हम कहते हैं क्लेंच्ड। क्लेंच मतलब मुट्ठी भींचना, ठीक है। तो ये सोच के कि मतलब फायर कैसे ऐसा कर सकता है, फायर कैसे अपने मृत मृतकों को भूल सकता है, आधा जला के छोड़ सकता है उन्हें ऐसी हालत में, ये सोच के जो पोएट हैं उनकी मतलब वो तो बच्चे हैं, अपने पिता के साथ टहल रहे हैं, ये बहुत पहले की बात बता रहे हैं पोएट, तो उनकी जो बचपन की छोटी छोटी उंगलियां हैं वो क्या करते हैं, मुट्ठी बांध के उन्हें भींचते हैं, into a little knot of pain, और उन्हें दर्द भी होता है, इतने ज़ोर से अपने मुट्ठी को बंद करते हैं। I swore to save fire from the sin of forgetfulness, और वो उस टाइम क्या करते हैं, शपथ लेते हैं, अपने मुट्ठी भींचते हैं और शपथ लेते हैं कि मैं आग को इस भूलने का जो पाप है कि आग मतलब अपना कार्य पूरा नहीं कर रहा है और जो बॉडी है, डेड बॉडी, उसको आधा जला के आधा छोड़ दे रहा है, इस भूलने का जो पाप है, आग को जो पाप लग रहा है, उससे मैं आग को बचा लूँगा। ठीक है, ये क्या करते हैं, शपथ लेते हैं उस टाइम। ठीक है, अब देखिए जैसे कि पोएट पहले बताए हैं कि वो रिलीजन से जोरास्ट्रियन है, तो जोरास्ट्रियन धर्म में पानी की, आग की पूजा की जाती है, तो इसलिए उन्हें मतलब ऐसा लग रहा है कि आग ये जो पाप कर रहा है इससे मैं इसे बचाऊंगा। नेक्स्ट स्टांजा में देखिए, इट नेवर फॉरगोट, यानी ये बात कभी भुलाई नहीं जा सकती। एंड ट्वेंटी ईयर्स सिंस, यानी अब से बीस साल पहले, यानी बीस साल हो चुके हैं। As I consigned my first born to the flames, कि पोएट ने, अब देखिए पोएट अभी की बात बता बात कर रहे हैं, ठीक है, पहले वो अपने बचपन की बात कर रहे थे कि पिता के साथ घाट पे टहलने गए थे तो ऐसा ऐसा हुआ, उन्होंने शपथ लिया कि हाँ मैं आग को इस भूलने की बीमारी से बचाऊंगा, भूलने के पाप से। और अब वो बता रहे हैं क्या, अब वो बड़े हो चुके हैं, क्या बता रहे हैं कि उस बात को मैं कभी भूल नहीं सकता या उस बात को कभी भुलाया नहीं जा सकता कि बीस साल हो गए, यानी बीस साल पहले पहले क्या किया था पोएट ने, अपने first born, my first born यानी मेरा पहला बच्चे को क्या किया था, फ्लेम में डाल दिया था, यानी आग में जला दिया था। मतलब उनका पहला बच्चा मर गया होगा तो उसे उन्होंने आग में जला दिया। The nearest tower of silence was a thousand miles. और आग में क्यों जलाया कि जैसे कि जोरास्ट्रियन धर्म में जो डेड बॉडी है उसको कॉफिन यानी कब्र में डाल के छोड़ देते हैं या दफना देते हैं, मतलब आग में नहीं जलाते हैं, ठीक है। लेकिन जो टावर ऑफ साइलेंस है जहाँ डेड बॉडी को रखा जाता था कॉफिन में, कब्र में, वो थाउजेंड माइल, हज़ारों मील दूर था। तो इसलिए पोएट ने क्या किया कि अपने बच्चे को आग में जला दिया। The fire hymn said to me, अब पोएट क्या कहते हैं कि और उस फायर ने मुझसे क्या कहा, यू स्टैंड फॉरगिवन, तुम्हें माफ़ किया जाता है। ब्रोकन, मैं टूटा हुआ था। येट रिबेलियस, बागी हो गया था। आप ही सोचिए कि किसी का पहला बच्चा अगर ख़त्म हो जाए, उसे वो आदमी आग में जला दे, तो वो बात को तो कभी भूल नहीं सकता है, उस टाइम उसका कंडीशन क्या होगा। आई सोर दिस टाइम, और मैंने इस बार शपथ लिया, to save it from the sin of forgiving, कि मैं उसे इस क्षमा करने का जो पाप है उससे बचा लूँगा। ठीक है, आई होप ये पोएम आपको समझ में आ गया होगा। पोएम कंप्लीट हुआ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। So thanks everyone for watching this video. Video अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और फ्रेंड्स के साथ शेयर भी कीजिए।